सब्सक्राइब दोस्तों आव मैं आप इस वीडियो में अगर आप मुबायल सोफ्टर के भाड़ सीखने जाते हमे इस वीडियो को आंधर तक देख्तले रहे हैं जर्च वीडियो को सब्सक्राइब funciona करा हैसा Kid क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप मोबाइल पर देख रहे हैं वीडियो वीडियो की नीचे यहाँ पर रेट किलर का सब्सक्राइब बटन है यहाँ पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दोस्तो चलिए बात करते हैं किस box से आप जो प्लेश को सकते हैं दोस्तों आप यहां पर देशकते हैं यह UFS3 box है यह नोक्या के लिए box था और यह अभी भी चल रहा है और पुराने model जो पहले स्वेश हो रहा है तो दोस्तों यह box भी आ है रिटाइर होने वाला है और इस बात करते हैं दूसरी चैनिस बंब से नम आप देख सकते हैं, या सपइडर मैन walls यह box जो आया इस spider man के बाद तो यह box भी जो है आप जो है रिटार हो चुका है आप इस box की भी हमें कोई जुरुरत नहीं है तो दोस्तों मैं आपको बहुत है कि mobile software काम करने के लिए सबी mobile को flashing करने के लिए सबी mobile को unlock करने के लिए अभी market में जो दो box जो है work कर रहा है किसी भी mobile को आप unlock कर सकते हैं तो दोस्तों बता दू मैं आपको कि इस box की जो कीमत है लगभग तक्रीबन आज के date में 6800 रुपे कीमत है उसके बाद चलिए आप बात करते हैं चैनिस mobile के बाड़े मैं आपको बता दू कि अभी market में जो है miracle box जो है इसमें सारे mobile को add कर दिया गय कर सकते हैं प्रोग्रामिंग कर सकते हैं तो दोस्तों इस box की जो कीमत है लगभग 7500 रुपे साथ में आपको मिलता है इसमें कुछ केबल डाटा केबल सोरी जिक केबल और यह कुछ केबल आप देख रहे हैं इन में से बहुत साइज केबल आपको मिलेगा पैकेट मिलेगा आप इस hear और इस toते हैं और इस तरह से आप कर सकते हैं मोबाई को अन लोग करने के लिए और दौसतों मैं आपको बता दोंग कि आप जब आ गरें तो उससे पहले ज़िस जान लेना हूगा कि लीख करना जाते है उस मॉड़ के अंदर में जो CPउ कौन सा हार्विर के बारे में पहले आपको पता लगाना होगा कि इसके अंदर में जो CPU है जो CPU का नमर है वो नमर क्या है तो दोस्तों जब भी आप इस मोबाइल को ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद इसके आएसी पर लिखावा होता है कि आएसी जो कौन सा है सब्सक्राइब करने के लिए आपको पता लगाने के लिए आपको पता लगाने के लिए आपको गुगल पर जाना होगा उसके बाद में आपको दिखायता हूं दोस्तों कि आप तो सकते हैं के फ्लासिंग कर सकते हैं तो दोस्तों अगर मान की आप की मुभाईल का पता कैसे लगाएंगे कि उस मोबाइल में कौन सा आइसी Wellness advice तो इसके लिए आपको यहां Google में जाना होगा Google में आपको model लिखना होगा मान के लिए आपके पास कोई भी अगर mobile है उसके बारे माप पता लगाने कि इसका पता आप कैसे लगाएंगे तो आप मोबाइल को खोल करके देख सकते हैं या तो फिर उस mobile के बारे माप यहां पर Google पर टाइब कर सकते हैं इसका मॉडल नमर तो जैसे उसका मॉडल नमर आप करेंगे मोडल नमर टाइब करने के बाद बीच में आपको इस्के सतेना हैं कि अध सलेale मैंने यहां पर लिखा LAVA KKT 34i उसके बाद इसके बीच में मैंने space दिया उसके बाद मैंने यहां पर लिखा CPU टैब उसके बाद हम इसे search करेंगे Google पर और जैसे हम Google पर search करेंगे यहां पर यह दिखाएगा कि इस model के अंदर में जो है कौन सा CPU को यूज किया गया है कौन सा IC को इस सर्कीर में जो है फिट किया गया है तो आप यहां पर देख सकते हैं जैसे मैंने यहां पर सर्च किया लावा केकेटी चोंटीस आई उसके बाद आप यहां पर देख सकते हैं कि एंटी के 62 साथ सीप्यू है यानि की 62 साथ नमर का जो आईसी इस मोबाइल के अंदर में फिट क्या गया है तो उसके बाद आचलिए हम अपने मेरिकल बॉक्स के टूल में आते हैं दोस्तों आप यहां पर देख सकते मेरिकल बॉक्स का जो टूल है इससे हमने ओपेन कर लिया ह अब इसका ड्राइवर करने में आपको इसका सेैटप करना कंचोन है उससे पहले आप जान ले जैसे मानकी चलिए मैंने अभी लावा करती 34 आयए को सर्ज किया नेट पर उसमें दिखाया के MOKi62-9670 CPU's का है सारी प्रोशेसर की आप पर देख सकते हैं तो आप Link करना चाहते हैं सब्सक्राइब वह उसका सा पर आप लोस्त हैं उसके बाद उसका में यहां पर ससकरा इस्सेलेक्ट को मैंने सर्च एब हैं उसी तरह दोसी तरह करने का सिस्टम है रिड करने का सिस्टम आपर रिखसे डायते विười, डिकूट आप से रिझे करके आपके रिख चुछ सकते तो राइट कर सकते हैं अगर चेक लगा देंगे उसके बात निचे में जो है और उस ओप्सन पर कलिक करके आप अपने computer से आपके computer में जहां में भी जिस ट्राइब में भी जो है आपका flash file सेप किया हुआ रहेगा उस file को आप यहां से select कर सकते हैं और flash file को select करने के बाद उसके बाद आप यहां पर start button पर click करके आप उस flash file को उस mobile में जो डाल सकते हैं चरह सकते हैं और इस्टार करने का भी सिहें के बाद आप अबश रिखा एक हैश। अबह 극लूत start button पर click करके उसका IMI write कर सकते हैं उस mobile उसके बाद आप यहां दोस्तों देख सकते हैं read unlock read unlock का मतलब होता कि किसी mobile में अगर lock लगावा है और उस mobile का lock अगर आप जानना चाहते हैं कि उस mobile में कौन सा lock लगावा है तो उस mobile को जो है आप यहां पर देख सकते हैं कि उसमें कौन सा lock है तो read unlock पर आप चेक लगाएंगे start button पर click करेंगे और mobile को जब आप USB data cable से इस tool में boot कराएंगे उसका जो log है password जो है वो यहां पर show करेगा दिखाएगा और वो password जब उस mobile में आप डालेंगे उसका mobile unlock हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं reset user code reset user code का मतलब होता है का मान कि चलिए उसकी mobile में अगर log है उस log को आप नस्ट करना चाते हैं खत्म करना चाते हैं ठीक है हमेसा के लिए तो आप reset user code पर चेक लगा देंगे तो आप उस पर चेक लगार के लिए आप यहां पर बैक आप सेफ करने लिए लिए मन के चलिए कि अगर आप उस mobile को फोर्मेट कर रहे हैं तो फोर्मेट करने के दान दोरान क्या होता है कभी कभी के सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दोस्तों जैसे मैंने आपको एमटी के बारे में बताया उसी तरह से आप SPD, Speed Drum में कर सकते हैं, Qualcomm में कर सकते हैं यह सारा जो अलग अलग तूल है यह सभी तूल में जो है आप अलग अलग मोबाइल को फ्लासिंग कर सकते हैं, Read कर सकते हैं, Ride कर सकते हैं, Unlock कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं आप मोबाइल के अंदर में ठीक है यह सारे सारे टूल जो तो मैंने में यहां पर सब्सक्राइब कर लिया तो आप इसका बूट नमर जो है तो आप उसका बूट नमर जो है यहां पर आपको मुबाईल दिखा रहा हूं मुबाइल में मैंने बैटरी लगा दिया है मुबाइल और क्राइब करें तो दोस्तो यहां आपका सकते हैं इस मिरिकल्ट टूल से अब आप मेरिकल्ट टूल में जब आपका पुट कर जाएगा तो आप啦 कर कर सकते हैं कुछ भी आप कर सकते हैं इस मेरिकल टूल में तो दोस्तों हमारा जो यह फाइल जो है रीड हो चुका अब इसे हम अपने कंप्टर के किसी ड्राइब में सेफ कर लेंगे और ताके यह फाइल को हम किसी और मोबाइल में मान की चलिए यही मॉडल का कोई दूसरा मो तो हम जो है गूगल पर जो है टाइब करके मोडल नमार उस फ्लेस फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आप करते हैं ड्राइवर की यूएसबी ड्राइवर होता है जब तक आप यूएसबी ड्राइवर अपने कंप्टर में इंस्टॉल नहीं करेंगे बनाए थी यूएसबी ड्राइवर लिंक और मोबाईल यूएसबी ड्राइवर लिंक उस वीडियो के अंदर में सारे के सारे के सारे ड्राइवर की जो लिंक दी वह है वो सारे के सारे ड्राइवर आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपने कंप्टर लेप्टॉप में इस तरह जिस तरह से मैं आपको दिखा रहा हूँ इस तरह से आप सारे सारे ड्रैवर को बारी जो है एक एक करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं उसके बाद चलिए दोस्तों बात करते हैं कि अगर मान के चलिए आपके पास अभी बॉक्स नहीं है अभी आप बॉक्स खरिदना नहीं चाह तो इसलिए मैं आपको बता रहूं दोस्तों कि अब मिरिकल बॉक्स चलाने से पहले आप एक इसका फ्री वर्जन है जिसका नाम है मिरिकल क्रेक ठीक है 2.27 इसकी लिंक जो है मैं इस वीडियो की डिस्कॉप्स में डाल दूंगा उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपने बीना बॉक्स के ही बीना बॉक्स के ही वह करेगा उसमें आप सीख सकते हैं आप मोबाइल रिपेरिंग कर सकते हैं तो दोस्तों मैं बता दू उसमें जो पूराना 2015 से पहले जितने भी मोबाइल होगी वह सारी की सारी Android, Smartphone, Keepit, लो भी होगी वह सारी, सारी, मोबाइल को आप पूरी तरह सची तरह सीख लें प्रैक्टिस आपको हो जाए उसके अब आप मेरिकल बॉक्स खरी सकते हैं तो दोस्तों उस करेक को यूज करने से पहले आपको यह सारी की सारी ड्राइवर जो आपको इंस्टोल करना होगा बारी-बारी से अपने कंप्पीटर में और यह करने से पूरी ने बीदियंक में इस बीदियो में यि दे जो आँलोर करेंगे तो उससे क्टिन शहें करने के बाद आपको अपने कंप्पीटर जो एंटी वाइरस ऑसे और इंडी से अपको डिसेबल कर देना होगा क्योंकि बैसा एगा कर आपका इनेबल रहेगा तो फाई जो है आपको पहले आपना ऐसे बर करें डिसेबल करके है अपको काम करना है अपने सी ड्राइब के प्रोग्राम में ड्यांने बात पूरी के पूरी सेट अप को डाल देंगे और वहाँ सी जो है आप उसका जो路्डर होगा उस-लोडर को जो है आप सेंड कर देंगे अपने जिस्टप पर उसके बाद ऊस्सलोडर को आप open करेंगे बिलकुल इसी इंतरлем बॉक्स की तरही और इसी तरह आप जो किसी भी मुबाइल को जो है आप फ्लासिंग कर सकते हैं और रिपेर कर सकते हैं और अगर अपमान कीश लिए अगर आप box ख़ड़ना चाहते हैं तो मेरिंकल बोक्स को कैसे इंस्टोल करियाता है तो इस वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ लास्ट में आप देख लें पुरी वीडियो को आको समझ में आ जा लागा तो कैसे आपको Miracle Box इंस्टोल करना है, कैसे उसका जो सारा driver इंस्टोल करना है अपने computer दोस्तों आप इतना जान लें कि जितनी भी company की mobile होती है चाहे mobile किसी भी company का हो, चाहे वो Nokia को हो, लावा का हो, या Samsung का हो, या MI को हो इस तरह से आप पता कर सकते हैं, और Miracle Box कैसे इंस्टोल कर आता है, आप यहां देख लिए, दोस्तों, यह मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस तरह से Miracle Box इंस्टोल कर सकते हैं, अपने computer में तो दोस्तों, अगर कोई भी सवाल सुझा हो आपका, तो आप directly comment box में लिख सकते हैं, मैं reply करूंगा, और online में आपका help कर सकता हूँ, और दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, और कि किसी काम है, तो वीडियो को लाइक करें, और शेयर भी कर दें, Facebook, WhatsApp पर अपने दोस्तों के साथ, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें, तो मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए बाए,